नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel DK DigitalCash में। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पर Pichainmall को लेकर के एक खबर निकल करके आ रही है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि यहाँ पर एक नया फीचर ऐड हुआ है और ये किस किस के Pichainmall ऐप के अंदर दिखाई देगा ये भी डिपेंड करता है कि कौन यहाँ पर पर्सन केवाईसी है या नहीं है। तो क्या कुछ है इसके अंदर जानेंगे इस वीडियो के अंदर दोस्तों। लेकिन इससे पहले दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने चैनल पर नए हैं और चैनल को लाइक सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर रखें, स्पेशली अगर आप पाई की mining कर रहे हैं तब। तो दोस्तों यहाँ पर मैं हर रोज़ यहाँ पर पाई से जुड़ी जो खबर हैं और साथ ही साथ क्रिप्टो से रिलेटेड जितनी भी नई नई अपॉर्चुनिटीज़ और प्लेटफॉर्म्स होते हैं वो आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करता हूँ। इसलिए आप लोगों को ये ज़रूरी है कि आप यहाँ पर लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके रखें। बढ़ते आगे दोस्तों और यहाँ पर बात करते हैं इस नए फीचर के बारे में। तो बताया जा रहा है Pichainmall is making progress. Pichainmall जो है काफ़ी प्रोग्रेस यहाँ पर कर रहा है। So as pioneers can start bartering, तो यहाँ पर उससे जो है आई I mean mean, ताकि जो लोग हैं वो जल्द से जल्द यहाँ पर जो है बार्टरिंग सिस्टम जो है वो यूज़ कर सकें या स्टार्ट कर सकें। So if you have been mapped to the mainnet that KYC icon on Pichainmall will be blue, यानी अगर आपकी केवाईसी जो है वो मैप हो चुकी है या अगर आपका जो, आ, जो भी अकाउंट है वो मेन नेट के साथ में मैप हो चुका है तो आपका जो केवाईसी का आइकॉन है वो दोस्तों यहाँ पर ब्लू हो जाएगा, पर्पल हो जाएगा, ठीक है। So silver if you are not KYC, अगर आपकी केवाईसी नहीं हो रखी है या आप मैप नहीं किए हैं, आ, किए जा चुके हैं इसके साथ में आपके आ, जो मेन नेट है उसके साथ में, तो आपका ये जो ऑप्शन है यानी केवाईसी वाला Pichainmall के अंदर वो रहेगा silver. So you will need to bind your wallet on Pichainmall, don't paste your passphrase there. तो ये वाली जो लाइन है दोस्तों ये आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप केवाईसी हो या फिर नहीं हो, क्योंकि यहाँ पर जब आप केवाईसी हो जाएंगे और आपके जो मेन नेट के अंदर मैप हो जाएंगे दोस्तों, तो उस समय पर आपको Pichainmall के अंदर जो टास्क एक करना है छोटा सा, वो क्या रहेगा वो यहाँ पर दोस्तों क्लियर करने की कोशिश की है, जिससे कि कोई, कोई भी यहाँ पर गलती ना करे। तो दोस्तों यहाँ पर करना क्या है कि जब यहाँ पर ये बाइंड करने की बात आएगी आपके वॉलेट को Pichainmall के साथ में, यानी कनेक्ट करने की, तो उस समय पर आप लोगों को जो है इसके अंदर जो पास फ्रेज होते हैं ना वो सबमिट नहीं करने हैं, बल्कि आपको अपना जो एड्रेस है वो सबमिट करना हो सकता है। यानी कि दोस्तों देखिए, मैंने पहले भी आपको कई बार बताया है और अभी भी बता रहा हूँ कि जो आपके पास फ्रेज हैं 24 वर्ड्स, 24 कीवर्ड्स भी आप उसको बोल, बोल सकते हो, पास फ्रेज भी हम उसको बोल सकते हैं। तो वो 24 वर्ड्स जब हम वॉलेट को लॉगिन करने की कोशिश करते हैं या लॉगिन करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर उस बॉक्स के अंदर वो पास फ्रेज वर्ड्स, पास फ्रेज वर्ड्स जो होते हैं वो डालने की ज़रूरत होती है। तो आपको जो अपने वो 24 शब्द जो यूज़ करने हैं दोस्तों, वो सिर्फ आपको वॉलेट लॉगिन के लिए करने हैं। बाकी इस प्लेटफॉर्म के अलावा, यानी कि वॉलेट कनेक्ट के अलावा, यानी वॉलेट के अंदर जब आप लॉगिन करोगे और उस समय जो रिक्वायरमेंट होगी 24 शब्दों की, पासफ्रेज जिसको बोला जाता है, तो उसके अलावा दोस्तों आपको कभी भी किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर पासफ्रेज यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इस टाइम पर बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म या फेक वेबसाइट्स आ रही हैं जो आपसे एक्सेस मांगती हैं, जो आपसे बोलती है कि आप यहाँ पर लॉगिन अगर करना चाहते हो तो अपने जो 24, 24 जो शब्द हैं आप उसको यहाँ पर डालो। तो दोस्तों वो एक तरीका होता है स्कैम करने का, वो आपको लुभावने लुभावने अट्रैक्ट करने वाले प्रोडक्ट्स वगैरह सब चीज़ दिखाते हैं और उसके बाद वहाँ पर आपसे लॉगिन करने के लिए बोलते हैं। लॉगिन में आपसे बोला जाता है कि आप अपने 24 कीवर्ड्स डालो। ये बिल्कुल ऐसे ही है दोस्तों जैसे आप किसी एक अलग, फॉर एग्जांपल आप आईसीआईसीआई बैंक का अकाउंट आप चलाते हो और किसी एक दूसरी वेबसाइट पर आपको ऑप्शन मिलता है कि भाई आपको आईफोन मिल रहा है और वहाँ पर आपसे बोला जाता है कि आप अपने आईसीआईसीआई बैंक अकाउंट की डिटेल्स में डालो, लेकिन उसके साथ साथ वहाँ पर आपका जो पासवर्ड है आईसीआईसीआई बैंक का वो भी डालो। तो दोस्तों ये कितना अजीब है ना, यानी कि जो आप आईसीआईसीआई बैंक अकाउंट यूज़ कर रहे हो आप उसके यूज़र हो, यानी आप उस पर ट्रस्ट कर सकते हो, लेकिन आईसीआईसीआई बैंक के अंदर जो आप पासवर्ड यूज़ कर रहे हो वो आप किसी और जगह अगर डालते हो तो वो कहीं ना कहीं शक के घेरे में आपको, आपको नहीं मतलब वो कहीं ना कहीं उस प्लेटफॉर्म को शक के घेरे में डाल देता है, यानी कि उसमें कहीं ना कहीं स्कैम होने के चांसेस है, क्योंकि वो जो पासवर्ड है वो किसी और उसका है और आप उसमें अगर यूज़ कर रहे हो तो इट मीन्स कि वो आपके जो पासवर्ड हैं उसको जो है चोरी कर रहे हैं। तो ठीक ये कॉन्सेप्ट जो है दोस्तों यहाँ पर समझाने की कोशिश करी गई है कि आपको इसके अंदर भी, जैसे अभी फ़िलहाल क्या है कि लोग मिस्टेक कर रहे हैं, तो ये तो चलिए Pichainmall जो है वो जेन्युइन प्लेटफॉर्म है, तो इसमें ऐसा कुछ ना तो इन्होंने मांगा है और ना होने वाला है। इसलिए तो इन्होंने जो बताया है वो इसलिए बताया ताकि इसमें लोग गलती ना करें, अपने पासवर्ड ना डालें, बल्कि जो करेक्ट इन्फॉर्मेशन है वो डालें। तो ये तो इसलिए बताया। लेकिन जो मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ दोस्तों कि ऐसा इन्होंने क्यों कहा है या इस तरह की लोग गलती कर रहे करते हैं, तो उससे किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर अगर आप इस सेम गलती अगर करते हैं तो उससे आपको किस तरीके का नुकसान हो सकता है वो सिर्फ थोड़ा सा मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। यानी कि अगर आप किसी और प्लेटफॉर्म के ऊपर यहाँ पर अपने ट्वेंटी पास, ट्वेंटी फोर पासवर्ड्स यूज़ करते हैं तो ये मान लीजिए कि आपके चोरी होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि कोई भी जेन्युइन प्लेटफॉर्म आपके 24 पासफ्रेट्स नहीं मांगेगा। यानी आपके 24 वो शब्द जो कि वॉलेट लॉगिन के लिए रिक्वायर्ड होते हैं, ज़रूरत जिसकी पड़ती है, वो कोई भी जेन्युइन प्लेटफॉर्म आपको वो सारे 24 वर्ड्स बिल्कुल भी नहीं मांगेगा। तो ये चीज़ दोस्तों यहाँ पर समझें, और मैं बार बार इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोग नहीं समझते बार बार समझाने के बावजूद भी, इसलिए ताकि आप लोग इस तरह की गलती करने से बचें। अभी फ़िलहाल दोस्तों हम यहाँ पर बात करें इसकी, तो पाई चेन मॉल के ऊपर ये जो इन्होंने बताया कि इस तरीके से फीचर ऐड हुआ है, तो चलिए एक बार हम खुद से अपने पाई ब्राउज़र के ऊपर जा करके एक बार इसको चेक कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा अपने पाई ब्राउज़र के अंदर, आप सभी लोग भी सेम प्रोसीजर फॉलो करके यहाँ पर पाई चेन मॉल अपना, सॉरी हाँ, पाई ब्राउज़र ओपन करके यहाँ पर अपना पाई चेन मॉल जो है वो उसको एक बार चेकआउट कर सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर खोल लिया, ब्रेनस्टॉर्म डॉट पाई में जाऊँगा और अब इसके बाद मैं यहाँ पर इंतज़ार करूँगा कि मेरे पास में जो पाई चेन मॉल है उसका लिंक यहाँ पर आ जाए। तो ये मैं यहाँ कंटिन्यू करूँगा। कंटिन्यू करने के बाद में कुछ समय और लेगा यहाँ पर ये लोडिंग होने में। ये हो गया और पाई चेन मॉल यहाँ पर आ गया, हमने इस पर सेलेक्ट किया। अब ये थोड़ा सा समय और ले रहा है यहाँ पर लोड होने में और ये यहाँ पे आ चुका है। अब हमको रीड मोर पे क्लिक करना है और ये हमारे पास में इसकी वेबसाइट जो है वो आ गई है, website W W dot Pichain mall dot com. मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो मैं यहाँ पर अभी जो है ग्लोबल वाले उस पर देख पा रहा हूँ, लेकिन अभी मेरे पास में यहाँ पर इस तरीके का फीचर जो है दोस्तों नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन लेकिन कुछ नया दिखाई दे रहा है मुझे, कुछ यहाँ पर नए प्रोडक्ट्स जो है वो दोस्तों दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए अभी यहाँ पर अगर मैं क्लिक करता हूँ स्टोर के ऊपर या अकाउंट के ऊपर तो मे बी यहाँ पर आ जाए, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अकाउंट पर क्लिक किया। अब ये लॉगिन वाला जो ऑप्शन है जो कि आपको लोगों के बराबर में दिखाई देगा, इस पर मैं क्लिक करूँगा और ये मेरा यहाँ पर लॉगिन हो गया। तो दोस्तों यानी कि देखिए मैं के वाई सीड हूँ और अब ये वॉलेट एड्रेस मेरा यहाँ पर मांग रहा है, ठीक है। तो देखिए वॉलेट एड्रेस यानी कि आ, अब मैं एक बार फिर जो है मुझे बैक जाना पड़ेगा और इसके बाद मुझे वॉलेट एड्रेस जो है वो आपको यहाँ पर पेस्ट करके दिखाना होगा। तो मुझे लगता है कि शायद आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा, और मोस्टली जिस तरीके से मैंने सभी लोगों को गाइड किया है तो I think कि आप सभी लोगों को पता होगा कि आपका वॉलेट एड्रेस क्या है। वो एड्रेस जिसके ऊपर आप किसी से भी जो पाई कॉइन है वो रिसीव कर सकते हैं, तो वो एड्रेस यहाँ पर आपने पेस्ट करना है। अगर नहीं मालूम है फिर भी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि वॉलेट एड्रेस कहाँ से कैसे निकालना है और फिर यहाँ पर आप आकर के आपको किस तरीके से पेश करना है। बट फिलहाल जहाँ तक मुझे उम्मीद है तो आई थिंक कि आप सभी लोगों को पता होगा कि वॉलेट एड्रेस यहाँ पर कहाँ होता है और किस तरीके से वर्क करता है और क्या उसका रोल होता है। तो देखिए यहाँ पर आपको वॉलेट एड्रेस डालना पड़ेगा, कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद जहाँ तक मुझे उम्मीद है ये मेरा जो केवाईसी वाला ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है फीचर जो कि सिल्वर कलर में है, ये यहाँ पर पर्पल हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर मैं के वाई सीड हूँ लेकिन फिर भी यहाँ पर ये पर्पल नहीं दिखा रहा है। इट मीन्स कि मेरा जो वॉलेट एड्रेस है वो मैप नहीं हुआ है Pichainmall के साथ में। तो दोस्तों इसको मैं आप लोगों के साथ में लाइव करके दिखाऊंगा, डिपेंड कि आप लोग क्या आप डिमांड करते हैं या कमेंट सेक्शन में कमेंट में आपका किस तरीके का रिप्लाई आता है इस चीज़ को लेकर के। तो मुझे लगेगा कि अगर आपको नहीं पता है तो मैं यहाँ पर उसको लेकर के वीडियो बना दूंगा। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको बताई गई बातें समझ में आ गई हों, लेकिन अगर कुछ ऐसा है जो नहीं क्लियर हुआ है आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछो या फिर इंस्टाग्राम पर मुझे डायरेक्ट मैसेज करके पूछो। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको एजुकेट करने के लिए हूँ Pi Network के लिए, मैं यहाँ पर व्यूज़ या और सभी चीज़ों के लिए नहीं हूँ। मेरा जो कॉन्सेप्ट है यही है कि मैं Pi Network को लेकर के आप लोगों के साथ में आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे सकूँ, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को एजुकेट कर सकूँ। तो आप प्लीज़ आपकी कोई भी यहाँ पर अगर कोई ऐसी चीज़ है जो आपको नहीं समझ में आ रही है आप मुझसे पूछो, मैं आपको बाकायदा जो है उसके ऊपर प्रॉपर वीडियो बना करके आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा, जिससे कि आप लोगों में से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो गाइडेंस जो है वो पहुँचे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए दोस्तों good bye, take care, good day and जय हिंद, जय पाई।